नमस्कार दोस्तो आरुग्यम टीम में आप सभी का मैं अवनीश मिशाष्वागत वंदन और अविन्यंदन करता हूँ आसा करता हूँ आप सभी लोग सुरक्षी थे दोस्तो आरुग्यम चैनल पे आज ये जो वीडियो मैंने आपके सामने रखा है ये हमारे NetSurf के Q3 की launching है दोस्तो Q3 में NetSurf क्या करने वाला है जैसा कि अगर आप NetSurf में पहले से जोईन हो तो हम लोग Q1 मतलब 3 महीने अप्रैल, माई, जून Q2 जुलाई, अगस, सेप्टेमबर और Q3 अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर और SQ4 होता है जनवरी, फरवरी और मार्च पूरे साल को चार भागों में बाट देते हैं जिसमें इस बार अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में कमपनी क्या नए चिंजच कर रही है क्या ऐसे परिवर्तन ला रही है जिससे आपके बिजनिस पे डवलबमेंट हो आपका बिजनिस ग्रो करे तो दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ Q3 में कमपनी ने कुछ नए ओफर्स लाँच किये हैं जिसके बारे में वह है इस ओफर के दम पे पूर्ण विश्वास है कि ये नेटसर एक ऐसा टार्गेट सेट करेगा कि इन तीन महीनों में नेटसर पे 150 करोड क्रास करने की पूरी तैयारी में है और आशा करता हूँ अगर नेटसर पे 150 करोड का टर्नोवर पूरा करता है तो जैसा कि आपको पता है कंपनी लगभग इसका 50% तो commission हमारे distributor को बाढ़ती है और ऐसे ही अगर ये offer को आप अच्छे से समझ लोगे अगले कुछ मिनट के वीडियो को ये बार बार देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि इन offer का आप कैसे अपनी team में implement कर सकते हो यह Q3 2022 का October, November और December का offer है NetServe में इस बार NetServe ने COVID area के बाद, post-COVID era के बाद आत्मनिर्वर NetServe के theme को लेके आगे बड़ी है इस theme के साथ NetServe ने चार offer इस October और November में दिये हैं जिसमें से अगर मैं पहला offer की बात करूँ तो week care, मतलब हम आपकी care करना चाह रहे हैं और इसमें ऐसा एक जबरदस्त offer company ने दिया है, एक exclusive offer है जो केवल October के महीने के लिए है, कि अगर कोई NetServe में जॉइन होना चाहता है और NetServe में जॉइन होकर वह अपनी ID को Master Direct Seller बनाना चाहता है तो कोई भी purchase करके, कुछ भी purchase करके वह अपनी ID इस महीने Master Direct Seller कर सकता है है ना, मतलब आप कोई भी व्यक्ति NetServe का Direct Seller बनकर अपनी earning को start कर सकता है तो आईए, आप सबसे पहले अपनी ID किसी भी one purchase से activate करिए और उसके बाद आप earning चालू करिए second receipt से offer number two, NetServe का 2020 offer, जैसा इस समय IPL का बुखार चड़ा हुआ है तो क्योंना NetServe हमेशा cricket को sponsor करता है, हमेशा cricket को के हिसाब से चलता है तो ये भी offer 2020 है, मतलब 20 आप करो तो 20 NetServe करेगा ये offer कैसा है, इसमें 20% आपने अपने target को अगर जादा किया तो आपको 20% commission आपके target में extra मिलने वाला है दोस्तों हाँ, अगर आप जो target हिट करने वाले हो, अगर उस target से 20% आपने जादा किया तो वह है, आपको ये करेगा और ये केवल silver club तक के लोगों के लिए ही है, October cycle 1 के लिए दोस्तों, अगर आप achievement करते हो, तो कुछ इस ढंग से समझिए achievement, अगर target 2020 का offer है, तो 2020 offer के हिसाब से अगर 20% का target आप जादा देते हो, तो आपको 20% का commission आपके turnover पे जादा मिलता है उदारन के तौर पे, आप super beginner कोई बनता है, 20-20,000 का वो turnover डालता है लेकिन अगर उसने 20% turnover जादा डाला, मतलब 24-24,000 किया, तो ऐसी इस्तिती में उसको 24-24,000 का 3% 1440 और 1440 का 20% 288 रुपया, मतलब 1728 रुपय का commission मना और 7 में उसको 2% बोनस भी मिलने वाला है, जिससे उसकी total income 2688 रुपय हो जाएगी है नब ऐसा चापोवियान, और अगर कोई level 1 एचीव करता है, मतलब 20-30,000 के target की जगे वो 36-36,000 का target करता है, मतलब जितना 30-30 का target है, उससे उसने 20% target जादा किया तो उसको 2160 रुपय है, तो 3% commission और 2160 का 432 रुपया, आपका 20% बोनस के साथ 25,000 मिलने वाला है और 7 में उसको बोनस मिलेगा 2160 और उसका total commission जहां 4772 रुपय ले सकता है दोस्तो level 2 के लिए भी इसी तरह है, अगर कोई 30-30,000 एक बार कर चुका है और दुबारा 50-50 fight करता है, तो ऐसे इस्तिती में वो 20% target अगर extra करता है तो 60-60,000 मतलब 4800 रुपया उसको मिलेंगे, क्योंकि वो एक बार level 1 कर चुका है तो अब वो 4% के level में है, इसलिए 66,000 का 4% 4800 और 4800 का 20% 960, मतलब 5760 रुपय मिलने वाले है जिसमें 2400 रुपय बोनस जुड़के, अगर देखा जाये तो वो है सांदार 8,160 रुपय कमा सकता है अगर कोई level 2 कर चुका है पिछले महीने और अक्टूबर में level 3 करने वाला है तो 75-75,000 का उसका level 3 का target है, लेकिन उसने कितना किया 20% extra किया, 90-90,000 और इसी तरह उसका 9,000 रुपया चुकि उसने level 2 क्रॉस किया है, तो अब 5% के level में आ गया है 9,000 रुपया 5% से turnover income होगा और 1800 रुपया उसका 9,000 का 20% bonus मिलेगा 10,800 और 1800 रुपया उसको 1% bonus first time entry के लिए मिलने वाला है, जिससे वो लगबग 12,600 रुपय की income लेगा दोस्तों इसमें generation income मैंने नहीं जोडी है generation income भी इसमें कुछ नकुछ जाएगी जिसमें इसको और plus मिलने वाला है, जैसे level 1, cross करने के बाद level 2 जिसने किया उसको अपने नीचे के लोगों का generation 1 का 15% level 2 जिसने cross करके level 3 आया, उसका generation 2 का 10% और first का 15% और जो level 3 cross करके level 4 में जाएगा उसको अपने तीनों generation का 15, 10 और 10 मिलने वाला है मैं level 4 यहां entry नहीं करता हूँ अब सवाल यह उठता है कि अगर किसी ने level 1 कर लिया है और वो इस महीने level 1, level 2 नहीं करता और वो level 1, मतलब level 1 ही repeat करता है मतलब second time achiever जो करते हैं किसी ने level 1 पिछले महीने कर लिया इस महीने level 2 ना करके वो level 1 ही maintain कर रहा है या फिर किसी ने level 2 पिछले महीने कर लिया इस महीने level 2 ही maintain कर रहा है या किसी ने level 3 maintain कर लिया इंट्री कर लिया और इस महीने repeat कर रहा है ऐसी इस्तिती में achievement target 2020 offer target है उसमें अगर वो 2020 करता है तो कैसे होगा उसने super beginner किया, दुबारा 20-20,000 किया तो 24-24,000 का turnover डाला उसको तो वही मिलेगा जो पहली बार में मिला है लेकिन उसको bonus नहीं मिलेगा ठीक है, क्योंकि उसने पहली बार bonus ले लिया है अगर level 1 वापस से repeat करता है 30-30,000 चुकि अब उसने एक बार 30-30,000 किया था तो वह 3-4% में पहुँच चुका है इसलिए उसको 2880 रुपया जहां 2160 रुपय का commission मिलने वाला था वहां 2880 रुपया और उसका 20% 574 मतलब 3456 रुपया मिलने वाला है अगर level 2 वापस repeat करता है 50-50 की जगे 60-60,000 कर रहा है चुकि उसने एक बार level 1 क्रॉस कर लिया है तो और यह level 2 क्रॉस कर लिया है तो वह level 2 repeat कर रहा है तो 5% में पहुँच गया इसलिए उसको 5% turnover income 6000 प्लस 1200 रुपया उसका commission 20% मिलेगा और उसको total 7,200 मिलने वाले हैं दोस्तो level 3 level 3 75-75,000 है असने repeat कर रहा है कोई तो 90-90,000 का turnover डालेगा और अगर वो 90-90,000 का turnover डालता है चुकि उसने एक बार level 2 क्रॉस कर लिया है तो उसके बाद वो 5% से 6% में प्रमोट हो चुका है और उसको 10,800 रुपया प्लस 10,800 का 20% bonus मतलब 12,900 रुपय की income वो उठाएगा दोस्तों तो दोस्तों ये जबरदस्त offer है और इसी तरह ये offer जिस तरह से super track, super beginner के लिए है वही fast track के लिए भी रहेगा लेकिन ये है केवल silver club के लिए ही रहेगा केवल silver club के लिए रहेगा दोस्तों offer 3 जो training हम लोगों ने मनलब net surf ने बीच में COVID की मज़े से बंद कर दी है वो training on ground training 30,000, 50,000 और 75,000 को उनके नजदी की किसी भी अच्छे hotel में training full day की मिलने वाली है तो ये भी खुश ख़बरी है दोस्तों कि आपके अब वो achievers coach company वापस से training भी देगी और bonus तो already दे ही रही है दोस्तों bonus के साथ साथ अगर fast track achiever जो लोग September में fast track achieve नहीं कर पाए हैं मतलब fast track में जिन्होंने maintain नहीं किया लेकिन वो लोग July में fast track में थे अगर वो July में fast track में थे और October में वापस fast track का वो target पूरा करते हैं जो उन्होंने जुलाई में किया है maintain your October month you also get it one night two day training मतलब जिसने September में fast track entry किया और October में भी fast track maintain किया उनको तो ये ट्रेनिंग मिलने वाली है लेकिन अगर किसी ने October में ही अपना fast track maintain भी किया तो उनको भी एक छोटा club net sub जैसा दो दिन एक रात की ट्रेनिंग पहतरी इन होटल में आपके जोन में मिलने वाली है तो जिन्होंने September में fast track नहीं किया वो मायूस मत हो जाईए October में आप fast track का वही target maintain करिये और दो दिन एक रात की ट्रेनिंग लीजिए हाँ जिन्होंने September अक्टूबर दोनों करेंगे उनको ट्रेनिंग के साथ बोनस भी है लेकिन जो केवल October में करते हैं उनको ट्रेनिंग मिलेगी अब सवाल यह उठता है कि अगर उन्होंने 20% target जादा किया तो क्या 20% बोनस मिलेगा 100% उनको 20% बोनस भी मिलेगा केवल पॉइंट्स नहीं मिलेंगे इसलिए October में वापस से आप लोग Fast Track को मेंटेन करो और ट्रेनिंग में मिलो दोस्तो यह जबरदस्त आफर जितने भी दिये हैं खतरनाक है अब हम बात करते हैं हमारे नेटसर्प की असमिता क्योंकि हमारी जो असमिता है वह हमारी असमिता जो डारेक्ट सेलर है वो नेटसर्प की एक दम बिलकुल धुरी है और उन्होंने अभी तक बहुत अच्छा ग्रोथ किया है उनके डिमांड के आधार पे नेटसर्प ने उनके जो ब्यूटी प्रोड़क्ट थे उनके जो जो उनकी क्योरी थी इतनी खूबसूरत पैकिंग में रंगदे के माध्यम से दिया है इनका पूरा रिवैंप कर दिया है जिसमें आपके बीबी क्रीम, प्राइमर अलग-अलग स्किन टोन के और बहुत सारे ऐसे लिपिस्टिक और लिप कलर ऐसे तयार कर दिये हैं जो आपको देख के इस फेस्टिवल आफर में आनंद आ जाएगा इनको अपने नजदी के स्टॉक पॉइंट पे संपर्क करके इनको ओर्डर करना चालू कीजिए दूतरा एक प्रोजेक्ट, चौथा प्रोजेक्ट नारी प्रोजेक्ट है दोस्तो नारी प्रोजेक्ट, नारी प्रोजेक्ट इतना जबर्दस प्रोजेक्ट है कि इस नारी के प्रोजेक्ट के तहट हम लोग NetSurf की एसमिताओं को एक ऐसा incentive देने वाले हैं जिस incentive को लेके मुझे लगता है कि उनको अपने business करने के तरीके में और चारचान लगा सकते हैं क्योंकि एसमिता direct seller अपना MRP टच करके एक बहतरीन gift ले सकती है अक्टूबर के महीने में और अक्टूबर के महीने में अगर वो 15,000 MRP का product purchase करती हैं MRP मतलब 15,000 MRP का product किया तो उनको एक branded handbag मिलने वाला है 30,000 पे Bluetooth earbuds मिलने वाले हैं और साथ में 50,000 की MRP पर इस दिवाली पे cookware मिलने वाले हैं दोस्त बहुत जबर्दस तौफर है असमिताओं के लिए और अगर कोई सक्षम है उसको तो नहीं मिलेगा लेकिन वो सक्षम अगर अपने नीचे किसी असमिता के ID पे purchase करता है तो वो जरूर पढ़ा सकता है तो ये महिलाओं के लिए एक नारी प्रोजेक्ट है ये नारी प्रोजेक्ट उनको इस दिवाली में उनके घर में नेटसर्प के माध्यम से product तो मिलेंगे ही, offer तो मिलेंगे ही, commission भी मिलेगा और साथ में gift भी उनके घर जाने वाला है तो दोस्तो तयार हो जाओ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपकी team में जितनी भी अस्मिताएं join है, सब के घर में इस दिवाली पे gift आना चाहिए दोस्तो e-tailers के लिए भी कुछ offers दिये हैं, e-tailers अगर अपनी ID से e-tail करता है तो उसको भी उसका system है और उसको the target का 50% कर दिया, मगर कोई e-tailer इस मन्त में e-tail करता है total 7,500 का 7,500 का e-tail करता है तो उसको purse या handbag ले सकता है, earbird 15,000 पे है और 25,000 पे उसको cook wear या electric gazette है दोस्त, ये तीनों चीजे 50% है, ये e-tail कर सकता है लेकिन दोनों में से कोई एक ही कर सकता है, अगर वो अस्मिता है तो अस्मिता वाला offer और अगर वो यहाँ पे है, e-tail कर रहे हैं, e- जबरदस्त offer है, link share करें, link share करके उस link से जो लोग purchase करेंगे, उस purchase की जो MRP होगी, उस पर काम होने वाला है दोस्तों, ये जबरदस्त offer है, उसके बाद आटो सिप में एक बहुत offer दिया है, आटो सिप NetSurf में एक ऐसी system चालू किया है आपके customer के लिए, जो लोग अपने हर मह अगर एक महीने का product वो उठाते हैं, इटेल की माध्यम से तो 10%, दो महीने पे 12, 15, 6 महीने का subscription लेते हैं तो 20, और दोस्तों 5 महीने के 25 और 6 महीने के 30% का एक आटो सिप का system तयार किया है, ये आप अपने team में लोगों को promote कर सकते हो, और अधिक जानकारी के लिए आप अपने senior से संपर्ख करिए जहां भी आपको confusion हो, तो क्या आप तयार हैं, ये चारो offer के लिए, क्योंकि ये चारो offer आपके business को जरूर उचाईयों पर लेके जाएंगे, Q3 का 2021 का October, November, December का एक और जवरदस discount offer दे दिया है company ने, 15,000 MRP पे 20%, मतलब 1200 जमा करो 15,000 का सामान लो, और ID green हो ज ले सकते हो, ये discount, और साथ में बड़ी मिननत के साथ, क्योंकि ये season है, खेती का, और season है, ऐसा मौसम, ये offer वापस से इस महीने के लिए repeat किया है, और ये 15,000 रुपैग में 35% का discount offer, 9,750, अब आम के आम और गुठलियों के दाम, अगर कोई असमिता 15,000 MRP का product purchase करती है, तो 9,750 तो 50 जमा करेगी, और एक handbag भी मिल जाएगा, अगर ओ 30,000 का करती है, या 50,000 का करती है, तो discount भी मिलने वाला है, 20% उसको commission भी मिलने वाला है, entry बोनस भी मिलने वाला है, और साथ में दिवाली का gift भी मिलने वाला है, समिताओं के लिए तो जबड़ दस खुश खबरियां है आप अपना दिमाग लगा लो क्योंकि आप direct seller हो, कि आप किस पर कौन सी ID पर कितनी purchasing करोगे, दोस्तों ये सारे offer इतनी जबरदस्त है, कुछ importance announcement भी कर रहे हैं, अब ID लगाते समय, आपको एक और सुविधा company दे रही है, मतलब आप आधार card के माध्यम से easily ID लगा सकते हो, व जमान के चलिए select login with आधार, इंटर आधार detail, अगर आप आधार detail करते हैं, तो आपके पास OTP आएगा, OTP आपने डाला, तो आपकी auto-filled detail अपने आप detail auto-fill हो जाएगी, complete और registration, और ये बहुत जबरदस्त है, जिससे आप पहले pen card से होता था, अभी आधार card से connected होने लगा है, दोस्तों, ये सारी चीजे हैं, और एक और important announcement, जो Q3 का है, वो Q3 के सारे closing date अभी से final कर दिये है, कमपनी ने इसलिए closing date final किये हैं, क्योंकि लोग दुविधा में रहते हैं, कल भी चलेगा, परसो भी चलेगा, लेकिन अभी stamp पे लिख लो, इलकुल दिल ठाम के लिख लो, अ वो एक November को होगी, और November 1st cycle की 16, November 2nd cycle की 1 December को होगी, और December की जो cycle होगी, वो 16 तारीक को होगी 1st cycle, और 7 में December जो 2nd cycle होगी, वो 3 January को होगी, अभी किसी applying को फोर नहीं करने का, लाख नहीं, 50 लाख का भी आपके पास bill pending है, मतलब stock point की गलती से भी bill नहीं कट रहा है, payment नहीं जा रहा है, server down हो रहा है, ये सारे बहाने खतम, ये closing date final रहेगी, तो इसलिए आप सभी से आग रहे है कि आप ये सारी closing date को note कर लो, इसके 5 दिन पहले से तयारी करो, बहाने नहीं चलेंगे, closing उसी date पे होगी, तो दोस्तों 1500 करोड का target net serve का 100 नहीं 500% पूरा होने वाला है, और आ खतरना का उफर, मैं चाहता हूँ कि आप ये channel को subscribe करिए, bell icon जरूर दबाएए, और नीचे अगर आपका कोई सवाल है, तो comment box में लिखिए, मैं आपको repeat करके उसको बताऊंगा, धन्यवाद, धरा प्रणाम, All the best